हालो बच्चो मुंगफली खाया हुग अभी मुंगफली छिलका तोड़ते हैं दाना निकलता है और अपन खा लेते हैं I hope सब लोग उने मुंगफली तो खाई हूगी कई बार आप लोगों के साथ भी ऐसा हुआ होगा कि जब अपन मुंगफली छिलके खाते हैं तो दाना नीचे गिर जाता है सोफ़े के नीचे चला जाता है अपन बड़ी मेहनत करते हैं सोफ़े के नीचे से दाना निकालते हैं और फिर उसको खाते हैं तो जो दाना नीचे गिर जाता है उसके बाद आपन जो उस दाने को ढूंडते हैं और ढूंड के जब खाते हैं तो यार उस दाने को खाने का मज़ा अलग आता है आई होब आपको भी अलग मज़ा आता होगा मुख़ली खाते हुए दाना गिर जाए और उसको ढूंड के खाएं अलग ही मज़ा आता है क्यों आता है? क्योंकि वो जो आपने महनत की है न दाने को ढूणने के लिए और उस महनत के साथ जो मस्ती की है ढूणते हुए वो महनत और मस्ती का कॉम्बिनेशन उसके बाद फिर तुम दाना खाते हो तो वो एक अलग एहसास के साथ वो दाना खाया जाता है तो एक डिफरेंट फिलिंग देता है मैट्स में भी यार वैसा ही है जिस क्वेशन के साथ आप ज़ादा फन करोगे उसको सोल्व करने के लिए ज़ादा महनत करोगे उसके बाद वो क्वेशन सोल्व हो जाएगा तो एक अलग एहसास उत्पन होगा एक अलग सा मज़ा आपको उस क्वेशन को सोल्व करने के आएगा तो यार मैट्स के जो क्वेशन है ना वो मूमफली के उन दानों जैसे हैं जो मुंफली चीलते वे तुम से गिर गए थे और अब थोड़ी महानत करनी है, वो दाने उठाने हैं अगर आपने उठा लिए खा लिए, तो बड़ा मजा आएगा दाने खाने में तुम मेरी मुंफली और मैं तेरा बदाब बन जाउंगा अगर तुम मेरी मुंपली बन जाओ तो मैं तुमारा पदाब बन जाओंगा क्या है नमस्ती होती रहेगी टंडी का टाइम है मुंपली खाए बड़ी अच्छी होती हेल्थ के लिए और यार जो कोई दाना चिलते वह मुंपली गिल जाए डूंड के खाना बड़ा मज आएगा कुड्रैटिक एक्वेशन पे आज हमारा लेक्चर नमर 6 है तो कैसे हैं आप लोग I hope आप सब लोग अच्छे होंगे और मैं भी हूँ एकदाम भननाट तो चलिए आज के इस लेक्चर की शुरुआत करते हैं कुड्रैटिक एक्वेशन पे इस लेक्चर में हम शुरुआत करेंगे कुड्रैटिक पॉलिनोमियल के ग्राफ के साथ हम लोगों ने प्रीवियस लेक्चर में हम लोगों ने प्रीवियस लेक्चर में लेक्चर नमर 5 में quadratic polynomial के graph सीख लिये थे एक introduction हमने already वहाँ पे graph की मिल गई थी तो यहाँ पे graph of quadratic polynomial के discussion को आगे continue करते हैं मैंने आपको बताया था कि quadratic polynomial का जो graph है वो parabola होता है graph of a quadratic polynomial is a parabola graph of a quadratic quadratic polynomial is a parabola quadratic polynomial का graph parabola होता है क्या बोला parabola ठीक है अब यार देखिए यहाँ पे अपन discussion कर रहे है quadratic polynomial in x ठीक है x में quadratic polynomial कुछ यू लिख सकते है ax square प्लस bx plus c a यहाँ पे 0 नहीं होता नहीं होना चाहिए ठीक है तो यार x square प्लस bx c का graph जो है वो parabola होता है और दो possibility होती है या तो graph upward parabola होगा, या graph downward parabola होगा, या graph downward parabola होगा, या अपवर्ड parabola होगा, या फिर downward parabola होगा ये डिपेंड करता है A की value पे, x square के coefficient पे depend करता है किस पे depend करता है x square के coefficient पे अगर a positive है अगर a positive है अगर a positive है तो upward parabola बनता है अगर a positive है तो upward parabola बनता है और अगर a negative है अगर a negative है तो downward parabola बनता है कैसा parabola बनता है फिर बनता है downward parabola repeat कर दूँ अगर A positive है ऐसी quadratic polynomials का graph upward parabola बनेगा और अगर A negative है ऐसी quadratic polynomials का graph downward parabola बनेगा और A 0 तो हो नहीं सकता अब तुम बोलोगे कि A positive पे upward parabola क्यों बनता है A negative पे downward parabola क्यों बनता है यह बड़ी simple सी बात है जब X हमारी infinity होगा ना X infinity होगा या minus infinity होगा X infinity या minus infinity होने पे A की value positive रहेगी तब Y infinity आएगा और X infinity पे Y infinity बनेगा जब यहाँ पे upward parabola बनाएंगे और X infinity या minus infinity पे Y minus infinity होगा अगर A negative है तो downward parabola बनेगा यहाँ से थोड़ा हाँ sense किया जा सकता है ठीक है बाकी तो देखिए बाकी parabola की equation पेराबोला की definition और पेराबोला की सारे basics coordinate geometry के parabola chapter में detail में तुमको समझाए जाएंगे ठीक है जी तो यह हो गया हमारा upward parabola यह है हमारा downward parabola upward parabola बनता है उन quadratic expressions का graph जब A मेरा positive हो और A negative हो तो बनेगा downward parabola चीक है और यहार upward parabola बही तीन प्रकार से बन सकता है या तो यू बन सकता है upward parabola जो X-axis को दो distinct जगों पे काटे upward parabola ऐसा भी बन सकता है जो X-axis को touch करके चला जाए और upward parabola ऐसा भी बन सकता है जो X-axis के completely above lie करें ठीक है तो upward parabola की तीन possibility होती है यहाँ पे देखिए इस parabola ने X-axis को दो बारी intersect किया है ठीक है इस parabola ने X-axis को एक बारी बस touch किया है और यार इस parabola ने X-axis को ना ही touch किया है अरे touch करना समझते हो ना भाई छूडा ठीक है ना ही इसने touch किया है और ना ही इसने intersect किया है ठीक है अब यार ये वाला parabola देखें ये जो parabola है ये downward parabola है इस case में इस downward parabola ने x-axis को दो different जगों पे cut किया है downward parabola x-axis को touch करते हुए भी बन सकता है downward parabola x-axis को touch करते हुए भी बन सकता है यहाँ पे देख सकते है downward parabola x-axis को touch करते हुए बन सकता है और downward parabola ऐसा भी बन सकता है जिए x-axis को ना ही cut करें और ना ही touch करें completely below the x-axis तो upward parabola की तीन possibility बनती है और downward parabola की भी तीन possibilities बनती हैं अब यहाँ पे यहाँ पे mind में यह question आ रहा है कि ऐसा graph किस condition में बनेगा और यह graph किस condition में बनेगा कहने का मतलब यह हुआ कि अगर हमारा a positive है ना a positive है तो upward तो बनेगा मगर upward के साथ साथ वो x-axis को दो जगों पे काटे उसकी क्या condition होगी तो यार उसकी condition होगी d का greater than 0 होना d का greater than 0 होने का मतलब है d greater than 0 कब होता है जब दो distinct real roots हों क्या हो दो distinct real roots हों और यहाँ पे देखिए x-axis को दो बार cut करने का मतलब है x-axis को दो बार cut करने का मतलब है कि यह जो expression है यह दो बार 0 हो रही है दो बार 0 हो रही है अलग-अलग x पे मतलब इस expression को जब 0 से equate कर दूं तो जो equation आएगी उसके दो distinct root होंगे तो इसका मतलब d यहाँ पे क्या होगा greater than 0 होगा तो यार जब quadratic polynomial में a की value positive हो और d की value भी positive हो d क्या होता है d होता है हमारा d क्या होता है d हमारा होता है b square minus 4ac ठीक है d की value भी positive हो तो ऐसा graph बनता है और यार ऐसा graph कब बनता है यहाँ पे देखे downward parabola के लिए a negative होना जरूरी है और यहाँ पे भी देखे आर दो distinct root है दो distinct roots की पहचान होती है दो distinct real roots की बात कर रहा हूँ मैं दो distinct real roots की पहचान होती है कि वहाँ पे d जो है मेरा positive होता है d क्या होता है positive होता है तो a less than 0 a less than 0 के साथ d positive हो तो यार नीचे की तरफ पैराबोला बनेगा यूँ डाउनवर्ड पैराबोला बनेगा और x की x-axis को दो different जगों पे ये काट करके भी जाएगा ठीक है और इस प्रकाल का पैराबोला कब बनेगा जी देखे ये तो positive होना चाहिए upward पैराबोला है और यहाँ पे देखे यहाँ यहाँ पे देखे दो coincident roots हैं इसी एक value को ये दो बार काटके गया मतलब यू बोल सकते हैं कि इस एक जगह पे ये touch कर रहा है यहाँ पे coincident roots जब होते है na coincident roots जब होते हैं quadratic equation के तो उसके corresponding जो quadratic polynomial होगा उसका graph जो है वो x-axis को touch करता है तो यहाँ पे d हमारा 0 होता है जब d हमा जब हमारा 0 होता है तब जाकर के जो parabola है वो x-axis को touch करता है तो यहाँ पे भी parabola x-axis को touch कर रहा है d यहाँ पे भी 0 होगा और यार इस बात में कोई जो है संदेह नहीं कि इसका a less than 0 होगा क्योंकि downward parabola है downward parabola जो होते हैं उनका a less than 0 होता है upward parabola का a greater than 0 होता है यार इन दोनों parab पैराबोला को देखिए, यह दोनों पैराबोला को जहां से देखिए, एक्स एक्सिस को यह कभी भी इंटरसेक्ट नहीं कर रहे हैं, तो इसका यह मतलब है, इसका यह मतलब है, तो इन पैराबोला के करस्पोंडिंग, यह जो एक्स्प्रेशन है, यह कभी जीरो नहीं हो रही y कभी 0 हो नहीं रहा y 0 नहीं हो रहा इसका मतलब यह हुआ कि इस polynomial को 0 से equate करके जो equation बनेगी उट्राइटिक equation बनेगी उसका कोई real root होगा ही नहीं कोई real root होगा ही नहीं इसका मतलब d जो है वो less than 0 होना चाहिए d क्या होना चाहिए d होना चाहिए less than 0 है अगर d less than 0 किसी quadratic polynomial का मिल जाए तो वो quadratic polynomial के जो graph होते हैं वो x-axis को नहीं touch करेंगे नहीं cut करेंगे बात समझा रही है d less than 0 है और a positive है तो graph जो है parabola जो है वो x-axis के completely above लाई करेगा और a negative है d negative है तो parabola x-axis के completely below लाई करेगा तो यार यह छे प्रकार के cases बनते हैं छे प्रकार के parabolas बन सकते हैं equidratica polynomial के ठीक है so I hope आपको graph एकदम clearly समझ में आ गए होगी एक छोटा सा सवाल आप से पूछता हूँ मैं मैं आपको बोल रहा हूँ कि draw the approximate graph of draw the approximate graph of fx is equal to x square minus 5x plus 6 ठीक है इसका एक rough graph बनाएं ठीक है न approximate graph बोले तो एक rough sketch बनाना है ठीक है न अब हाथ से तुम बना रहे हो तो रफ ही बनेगा यार वो ठीक है draw the rough graph of fx is equal to x square minus 5x plus 6 ठीक है तो यार यह बालूम है कि यह quadratic polynomial है तो graph तो इसका पैराबोला बनेगा ग्राफ क्या बनेगा ग्राफ तो इसका पैराबोला बनना है कैसा पैराबोला बनना है upward पैराबोला बनेगा इसका अगर अपन ए नोटिस करें न इसका जो ए है इसका ए कितना है इसका जो ए है वो है 1 तो ए इसका positive है ए इसका क्या है positive है hence upward पैराबोला बनेगा हैंस क्या बनेगा upward पैराबोला बनेगा ठीक है अब इसका d चेक कर लेते हैं d कितना आया b square minus 4a into c तो 25 minus 24 d आ गया 1 तो d भी इसका positive है d भी क्या है positive है a b positive है d b positive है तो इसका मतलब क्या होंगे two distinct real roots होंगे two distinct real roots होंगे मतलब x-axis को ये two times cut करेगा अब अगर आप ये भी देखना चाहते हो कि x-axis को ये कहाँ पे cut करेगा कहाँ पे cut करेगा तो वो भी देखा जा सकता है आप इस expression को 0 के बराबर put करो इसको आप equate कर दो इसको 0 के equate कर देंगे ना इसको जब अपन 0 के equate कर देंगे तो इस expression की factor करके equal to 0 आगया तो यहां से देखिए x या तो 2 होगा या फिर समझ आ रही है x कितना होगा 3 होगा तो इसका मतलब x equal to 2 और x equal to 3 इसके roots है और parabola कैसा बन रहा है upward parabola बन रहा है तो यार ऐसा graph बनेगा यह जो graph है यह x axis को x equal to 2 बिंदू पे और x equal to 3 बिंदू पे काट करके गया है ठीक है आपको समझ आना चाहिए कि graph upward parabola इसलिए बनेगा क्योंकि इसका a positive आया है a positive given है d इसका positive है दो जगह तो काटना ही था किन जगह काटना है वो भी आप बता सकते हो किन जगहों पे काटना है आप वो भी बता सकते हो कैसे मालूम चलेगा वो मालूम चलेगा यार उसके roots निकाल दो आप है ना इसको equal to 0 करके उसके roots बता दो x की दो values आ जाएंगी तो वो दो location समझ में आ जाएंगी जहाँ पर यह जो graph x-axis को intersect करके गया है I hope आपको एकदम clearly बात समझ में आ गही होगी ठीक है ना कोई भी quadratic polynomial हो यार उसका graph easily बताया जा सकता है a और d की जानकारी होनी चाहिए और यह भी देखना है कि वो intersect कहा करके जाएगा तो उसके roots आ find out कर सकते हैं ठीक है जी अब यहाँ से एक और बात समझ नहीं है अपने को यह जितने भी graph है ना इन graph से कुछ बातें और judge की जा सकती है यह judge किया जा सकता है कि यह जो quadratic polynomial है na ax square plus bx plus c इसकी minimum value और maximum value क्या होगी इस ax square plus bx plus c quadratic polynomial की minimum और maximum value की feel ली जा सकती है इन graph को देखते हुए यहाँ पे अगर कोई बूचे इस graph की minimum इस graph को देखते हुए इस polynomial की minimum value क्या होगी तो हम बोलेगे यह इसकी minimum value है इससे छोटा ये कभी नहीं होगा और इसकी maximum value infinity है maximum value क्या है? infinity है यहाँ पे इसकी minimum value कितनी है? zero इसकी minimum value कुछ यहाँ पे आई positive है minimum value maximum कितनी है infinity तो यहाँ पे तीनों graph को देखिए इनकी जो minimum value है वो finite है और maximum value infinite है और यहाँ पर इन तीनों ग्राफ को देखिए, इनकी जो maximum value है वो finite है और minimum value तो minus infinity है minimum value कितनी है? minus infinity तो ए पॉजिटीव वाले quadratic polynomial जो होते है उनकी maximum value यहाँ से देख सकते हैं इन finite है और ए नेगटीव वाले quadratic polynomial जो होते हैं उनकी आप देखिए minimum value को देखेंगे तो वो कितनी है minus infinity है तो अभी अपन अभी अपन ये देखेंगे कि एक quadratic polynomial की minimum और maximum value कैसे find out की जाती है ठीक है so next topic is minimum and maximum value of minimum and maximum values of maximum values of akudratic polynomial of akudratic polynomial एक quadratic polynomial की minimum और maximum value कैसे निकाले जाते है एक example के थूरू शुरूआत करते हैं समझते जाएंगे पूरी theory मालूम कर लेंगे कि quadratic polynomial की minimum maximum value निकाले तो निकाले कैसे जैसे मैंने question दे दी आपको कि यार y जो है न y है x square minus 4x plus 4 तो मुझे y की range बताओ find the range of y range का मतलब है minimum maximum value बताईए y की find the range of y continuous function है minimum maximum value बताओ कि range निकल जाएगी ठीक है तो y की यार range बतानी है अपने को ठीक है अब देखिए minimum maximum value y की बतानी है अपने को तो आपको मैंने previous chapters में भी कई दफे ये बताया है की एक quadratic expression की minimum और maximum value की जब बात करनी होना तो whole square बनाने की कोशिश करोगे तो comment करना easy होता है तो यहाँ पे यहाँ पे अपने पास जो quadratic expression है ना x square minus 4x plus 4 मैं अगर इसमें whole square बनाऊ ना तो यह हो जाएगा x minus 2 का whole square क्या हो जाएगा x minus 2 का whole square और आप बोलो गयार यह जो x minus 2 का whole square है ना यह तो greater than equal to 0 होता है तो clearly आप बोल दोगे y की जो minimum value है y की जो minimum value है वो तो 0 होगी जीरो से छोटा कभी नहीं हो सकता और y की जो maximum value है maximum value है वो अप्रोच करेगी infinity को किसको अप्रोच करेगी infinity को अप्रोच करेगी क्योंकि whole square तो x की value बहुत बढ़ी कर दो के तो बहुत बढ़ा हो जाएगा x की value infinity कर दो के तो infinity हो जाएगा तो कुल मिला करके यहाँ पर range of y समझ में आ गई हमको range of y समझ में आ गई अपने को range of y हो गई अपनी 0 से लेकर के infinity क्या हो गई 0 से लेकर के infinity यह यह वाली जो quantity है ना इसमें x कुछ भी put कर लीजिया इसके अंदर आप x कुछ भी put कर लीजिये 0 से छोटा नहीं कर सकते इसको आप इसमें x कुछ भी put कर लीजिये यह quantity 0 output देगी या फिर 0 से बड़े output देगी यार जब मैंने functions की range निकालना सिखाया था ना तो वहाँ पे बहुत detail में quadratic expressions की range निकालना ही सिखाया थी आपको ठीक है तो भी वापस यहाँ पे अपन discussion कर रहे है ठीक है तो एक बात यहाँ पे जानना जरूरी है कि अगर तो हमारे पास ना अगर तो हमारे पास एक quadratic expression है एक स्कुआयर एक स्कुआयर प्लस बी एक्स प्लस सी ठीक है और इस quadratic expression का ए पोजिटिव है जहाँ से सुनना इस quadratic expression का अगर A पोजिटिव है तो एक बात त्यह है कि A पोजिटिव है तो इसका जो graph होगा ना इसका graph बनेगा upward पहना बोला ठीक है और अगर इस quadratic polynomial में इस quadratic polynomial में a negative है तो इसका graph बनेगा downward parabola कैसा parabola बनेगा downward parabola अब यार upward parabola जो होते हैं यहाँ पे notice करने वाली बात है कि जो upward parabola होते हैं मैंने अभी बताया भी था कुछ समय पहले कि उनकी minimum value finite होती है और maximum value जो होती है वो infinite होती है ठीक है तो minimum value तो finite होगी और maximum value infinite होगी लेकिन यह जो downward parabola होते हैं यह क्या है downward parabola है देखिए downward parabola है वापस दिता हूँ मैं इसको, मा लेते हैं कुछ इसको यू बना दिया मैंने, ठीक है, ये हमारा downward parabola है, तो इस parabola को अगर आप observe करते हैं, तो इनकी जो maximum value होगी ना, वो तो एक finite होगी और minimum value की बात करें, तो वो minus infinity होगी, क्या होगी, minus infinity, ठीक है, तो अगर a positive होगा, ऐसे quadratic polynomial में, ऐसे quadratic polynomial में, जो maximum value होगी, ये बात यह है, maximum value किसको अप्रोच करेंगी, infinity को, ठीक है, और अगर a negative होगा, तो downward parabola बनेगी, minimum value जो होगी ना, minimum value, ये किसको अप्रोच करेंगी, ये अप्रोच करेंगी, minus infinity को, अब यहाँ पे सवाल यह उठता है कि ऐसे parabola की minimum value क्या होगी यह बताई जाए और इस प्रकार के downward parabolas में ऐसे polynomial expression जिन में downward parabola वनता हो ऐसे polynomial expression की maximum value क्या हो यह बताई जाए तो यार यह अभी बता देते हैं मैंने क्या किया यह जो y equal to a square plus bx plus c है न इसमें मैंने whole square बनाने की कोशिश की मैं हमेशा बताता आया हूँ कि quadratic polynomial में quadratic polynomial में अगर deal करना है minimum और maximum के साथ तो whole square बना के deal करोगे तो यार बड़ा मज़ा आता है तो इसमें यहाँ पे देखिए मैंना whole square बनाने की कोशिश करूँगा तो यहाँ लिख सकते हैं x plus b by 2a का whole square ठीक है रहा और plus c by a को तो यूँ का यूँ रखा और यार यहाँ पे देखिए x square आएगा plus b square by 4a square को compensate करने के लिए minus b square by 4a square कर दिया 2 into x into b by 2a यह हो जाएगा b by ax ठीक है तो यहाँ पे देखिए whole square बनाया मैंने x plus b by 2a का whole square ठीक है जी completing the square की कोशिश की जाती है जब भी quadratic polynomial की maximum और minimum value को judge करना हो तो अपने को ठीक है अब इसको लिख दिया y is equal to a into a into x plus b by 2a whole square ठीक है ना और यार इस quantity को देखिए इसमें अगर अपन LCM ले लेना तो 4a square तो LCM ले लिया और यहाँ पे आ गया 4ac minus b square ठीक है 4ac minus b square ठीक है जी अब y जो है y को लिख दिया a into x plus b by 2a whole square ठीक है यह आप देखिए 4ac minus b square तो यह minus d के equal है किसके equal है minus d के equal तो इसको लिख दिया minus d minus d by minus d by minus d by minus d by 4 minus d by 4a square ठीक है ना minus d by 4a square है ना अच्छा यहाँ पर देखिए bracket थी यह bracket थी यहाँ पर करेक्ट है ना यहाँ पर यह bracket थी ठीक है तो यह यह a से जब मल्टिप्लाइ करेंगे तो यह a square जो है ना यह a square और यहाँ पर denominator में a square और यह numerator में a यह cancel होकर यहाँ पर a आ जाएगा तो आई होप आपको इतना तो समझ में आ गया होगा अब यहाँ पर देखिए अब मैं बोलना चाहूंगा कि अगर a positive होगा तो यह बात यहाँ पर notice करने वाली है कि इसके बाद अगर मुझे y की maximum और minimum value पर comment करना है था तो मुझे a के sign के बारे में मालूम होना जरूरी है तो यार अगर मेरा a positive है ठीक है अगर मेरा a positive है ना positive है ना positive तो यह quantity greater than equal to zero होगी तो यह वाली quantity greater than equal to zero होगी क्या होगी greater than equal to zero मतलब क्या होगा कि 0 से लेकर का आगे बढ़ती रहेगी इसकी minimum value देखना चाहते हो आप y की minimum value देखना चाहते हो तो इसको minimum होना पड़ेगा और यह minimum zero होती है यह minimum zero कब होती है जब x की value minus b by 2a हो क्या हो minus b by 2a ठीक है तो यार y की minimum value जो होगी ना y की minimum value होगी जब यह हमारी zero हो जाए और यह zero हो जाएगी तो y की minimum minimum value minus d by 4a हो जाएगी y की minimum value minus d by 4a हो जाएगी और वो होगी at x equal to minus b by 2a जब x की value minus b by 2a होगी उस condition पे y मेरा minimum हो जाएगा minus d by 4a ठीक है और यार यहाँ पे देखिए अगर a मेरा अगर a मेरा negative है अगर मेरा a negative है negative चीज है यह negative है negative को positive से multiply करोगे तो यह negative हो जाएगा क्या हो जाएगा negative हो जाएगा अब negative में x बढ़ाते जाओगे तो negative की तरफ हो लेगी यह quantity और यह minus infinity को अप्रोच करेगी तो minus infinity को अप्रोच करेगी तो overall देखोगे तो यह minus infinity हो जाएगा तो y के minimum तो minus infinity होगी बट maximum की बात करे न, ये एक negative चीज है, maximum value जब निकाले जाती है तो negative चीज जो है न, negative चीज, वो जितनी, उसका magnitude जितना कम रहे, उतना ही अच्छा है हमारी maximum value के लिए, ठीक है, तो इसका magnitude जब 0 हो जाएगा, तब मेरा y maximum होगा, तो यहाँ से हमको मालुम चल गया कि a negative पे y maximum minus d by 4 होगा, और वो भी कब होगा, जब x मेरा कितना हो, x मेरा हो minus b by 2a, यहाँ पे देखने पे जरूर लग रहा है कि minus d by 4a यहाँ पे minimum आगी, minus d by 4a यहाँ maximum आगी, बट यहाँ क्या हो रहा है न, a जब positive है न, a जब positive है इसको मेरे को minimum value देता है y की, और जब a की value मेरी negative है, उस case में minus d by 4a जो है न, वो y की maximum value देता है, बात समझा लिए आपको, तो कुल मिला करके अपन यह बोल सकते हैं, कि यार, y की minimum value है न, y की minimum value, वो minus d by 4a होती है, क्या होती है, minus d by 4a, अगर a positive हो तो, minus d by 4a, y की minimum value का प्रतीक होत है, और अगर a negative हो, a negative हो, तो minus d by 4a से हमको y की maximum value मिलेगी, y की क्या मिलेगी, maximum value मिलेगी, I hope यार, यह बातें आपको समझ में आ गई होगी, ठीक है, तो in a nutshell यह बोल सकते हैं, कि यह जो a x square plus b x plus c है न, a अगर positive है, a अगर positive है, तो यहाँ पर इसकी जो range होगी, वो minus d by 4a से infinity होगी, और अगर a negative है, तो इसकी जो range होगी न, इसकी जो range होगी, वो minus infinity से minus d by 4a होगी, यह बात बसा ध्यान रख लीजिए, ठीक है, जो range होगी न, range, जो range होगी, वो minus d by 4a से infinity होगी, अगर a positive है तो, और अगर a negative है, तो जो range है, वो minus infinity से minus d by 4a होगी, ठीक है, और यार आप, पेराबोला का यह जो vertex है, मैंने बताया था, इस point को vertex बोलते हैं, इस vertex के coordinates भी बता सकते हो यार, यहाँ पे न, पेराबोला का यह vertex हैं, तो यह इस vertex के coordinates बता सकते हो, इसका जो y coordinate है, y coordinate, y coordinate बोले तो minimum values की, वो तो मिल गया अपने को, minus d by 4a, और यह y coordinate किस x पे आया है, मैं आपको अलड़ी बता चुका हूँ, यह आया है अपना x minus by 2a पे, किस पे आया है, x minus by 2a पे, तो यह एक बात आपको ध्यान रखनी है कि parabola का जो vertex है न, उसके coordinates आपको निकाल ले हैं, तो minus by 2a, minus d by 4a होते हैं, क्या होते हैं, minus by 2a, minus d by 4a होते हैं, पेरा बोला के जो vertex के coordinates याद रखें, minus by 2a, minus d by 4a होते हैं, question solving में बहुत काम आते हैं यह ठीक है, तो I hope आपको यह जो minimum maximum value quadratic polynomial की clear होगी, है न, a positive पे finite minimum value होती है, a negative पे finite maximum value होती है, बात समझा रही हैं आपको, तो यार, मुझे आप बता दें, दो question आपको दे रहा हूँ मैं, दो question as a homework दे रहा हूँ आपको मैं, यह question number 1, question number 2, ठीक है, दो question as a homework दे रहा हूँ आपको मैं, एक question तो यह है, find the range of, find the range of, fx is equal to minus x square minus 5x plus 6, ठीक है, और second question है, find the range of, find the range of, fx is equal to under root of, under root of minus x square minus x, minus x square minus x plus 4, इसकी range बताएं आपको, ठीक है, दो question आपको homework में दे रहा हूँ, यह question number 1 है, question number 2 है, आप comment box में अपना answer comment करें, comment box में अपना answer comment करें, और यह बात आप जानते हूँ, मैं सब के comment देखता हूँ, किसने सही answer दिया है, किसने सही तरीके से attempt किया है, किसने शिदत से attempt किया है, किसका comment जो है वो honest comment है सारी बाते में observe करता हूँ तो चरूर आप दोनों के answers जो है आप comment box में comment करें और इस प्रकार से करें answer 1 यूँ लिखें answer 1 इसके सामने आप first question का answer लिखें answer 2 इसके सामने आप second question का answer लिखें ठीक है और comment box में comment करके मुझे ये भी बताएं कि quadratic expression की minimum maximum value निकालने का formula आपको clear है क्या range quadratic expression की कैसे निकाले जाए ये आपको clear है क्या और आप मुझे बताएं कि क्या graph of quadratic expression आपको clear है क्या तो आज के इस प्यारे से session में इतना ही जल्द ही मुलाकात होगी हमारी quadratic अगले लेक्चर में आज मुस्कुराते हुए अलविदा कहने का समय आ चुका है तो आज के इस लेक्चर में इतना ही फिर से मुलाकात होगी हमारे नेक्स लेक्चर में तब तक के लिए बाई बाई पढाई करते रहें all the very best